नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर से आप सभी का FILMI_Safar में। mithun chakraborty और meenakshi sheshadri, इन दोनों ने एक साथ कई फिल्मों में काम किया है और इन दोनों की जोड़ी को भी लोगों ने उस समय भी और आज भी जब कोई रियलिटी शोज में दोनों नजर आते हैं तो फैंस इन्हें पसंद करते हैं। अगर इनकी फिल्मों की बात की जाएगी तो नाइन्टीज़ और एटीज़ में इन्होंने कई सारी फिल्मों में एक साथ काम किया है। दिलवाला ये वो फिल्म है जिसमें मीनाक्षी और मिथुन की जोड़ी को लोगों ने खूब पसंद किया। परिवार मूवी को कौन भूल सकता है, ये वो ऐसी मूवीज़ हैं जिनमें meenakshi sheshadri और mithun chakraborty ने एक दूसरे के साथ बेहतरीन एक्टिंग की और फैंस के दिलों पर राज किया। mithun chakraborty के बारे में meenakshi sheshadri ने अपनी राय रखी है और वही राय जो आप सबको पता भी होगा कि mithun chakraborty किस तरीके के इंसान हैं, उनकी क्वालिटी क्या है और वो कैसे सेट्स पर रहते थे। दरअसल हाल ही में एबीपी न्यूज़ से बात करते हुए मीनाक्षी ने इन सभी बातों का खुलासा किया है। जब उनसे पूछा गया कि आपने मिथुन दा के साथ भी बहुत सारी फिल्में की हैं तो उनके साथ का आप अनुभव बताइए, तब मीनाक्षी ने mithun chakraborty के तारीफ़ों की लंबी पुल बांध दी और बताया कि mithun chakraborty ऐसे इंसान हैं जो उस समय भी और आज भी किसी को छोटा बड़ा नहीं समझते थे। अगर कोई स्पॉट बॉय है तो उसके साथ भी वो एकदम हम्बल रहा करते थे, बेहद हम्बल। और कोई बड़ा एक्टर या डायरेक्टर है उसके साथ भी सेम उनका बर्ताव हुआ करता था। मिथुन दा इसीलिए दादा भी कहे जाते हैं क्योंकि उनका जो नेचर है वो सबसे हटके है। फिल्म में भी वो कई अभिनेताओं को, कई एक्ट्रेसेस को मौका दिया करते थे और आज भी जब भी कभी उन्हें मौका मिलता है तो किसी की मदद करने में वो पीछे नहीं हटते हैं। मीनाक्षी ने mithun chakraborty के बारे में ऐसी कई बातों का खुलासा किया जो आपके लिए भी, क्योंकि आप mithun chakraborty के फ़ैन ज़रूर होंगे, दिल जीतने वाली होगी। जी हाँ, मीनाक्षी और मिथुन की जोड़ी नाइन्टीज़ में लोगों ने खूब पसंद किया फिल्मों में। अब आज के समय में देखना होगा कि mithun chakraborty के बेटे नमाशी चक्रवर्ती, इनकी जोड़ी किसके साथ ज़्यादा पॉपुलर होती है। फिलहाल तो एक ही फिल्म आई है बैड बॉय, और इस फिल्म में नमाशी और आमरीन की जोड़ी दिखी है। लेकिन मीनाक्षी ने mithun chakraborty के बारे में जो बात बोली है वो वाकई में हकीकत है और दिल जीत लेने वाली है। क्या कहना है इस पर आपकी? comment सेक्शन में राय दीजिएगा। रात को बारह बजे के बाद हम पढ़ते हैं।